Live again at 7 PM for another lecture on power systems. तो वापस आ चुके हैं मेरे भाई power system का अगला लेक्चर लेके, जिसका आप सभी लोगों को इंतजार था, टाइप्स ऑफ कंडक्टर। तो आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कंडक्टर की शेप के बारे में कि कंडक्टर कितनी तरह के होते हैं। कल मैंने आपको इंट्रोडक्शन दे दिया था, solid conductor, single strand conductor, stranded conductor, then composite stranded, bundled conductor. ये सारे मैंने आपको नाम बता दिए थे और सॉलिड कंडक्टर हमने शुरू कर लिया था और बहुत बेसिक बेसिक क्वेश्चंस आंसर भी कर दिए थे मेरे भाई। क्या क्या आंसर कर दिया था कि क्यों सिलेंड्रिकल कंडक्टर होता है, क्यों उसके अंदर एजेस नहीं होते हैं, कंडक्टर हॉलो होना चाहिए, सॉलिड, ये सारे जवाब हमने देखे थे कल के लेक्चर में और आज वहीं से आगे कंटिन्यू करेंगे। और आज आपको पढ़ाने वाला हूं एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट स्किन इफेक्ट, और बहुत ज्यादा डिटेल में स्किन इफेक्ट और बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ाने वाला हूं, मजा आ जाएगा मेरे भाई, लिटरली एंजॉय करने वाले हो। ठीक है, चलो तो सबसे पहले मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देता हूं मेरे उन दोस्तों के लिए जो मेरे साथ पहली बार जुड़ रहे हैं, मुझसे पहली बार मिल रहे हैं। तो मेरे दोस्त, मेरा नाम है Ankit Goyal, मेरा gate में दो बार ए I R one रहा है 2014 और 2018 में। मुझे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा president of India gold medal दिया गया है 2013 में, जबकि मेरी ग्रेजुएशन पूरी हुई थी। और अभी तक मैं एक लाख से ज्यादा बच्चों को ट्रेन कर चुका हूं gate और ESE के डिपार्टमेंट में, और ये काउंट बढ़ता ही जा रहा है जैसे जैसे आप मुझसे जुड़ते जा रहे हो। और अभी मैं प्रेजेंटली Unacademy में एज अ डायरेक्टर वर्क कर रहा हूं for GATE department. But the reason कि हम लोग यहां पे क्यों जुड़े हैं, ये सब क्रेडेंशियल मैटर नहीं करते मेरे भाई, मैटर करती है फीलिंग। फीलिंग क्या है? फीलिंग ये है कि हमारी यूट्यूब फैमिली को अंडर 100 रैंक लेके आनी है, टॉप 100 रैंकर सारे इस यूट्यूब चैनल से होने चाहिए। और इस सपने को लिए आप भी जी रहे हो, मैं भी जी रहा हूं, और दोनों लगातार मेहनत कर रहे हैं, दोनों लगातार मेहनत कर रहे हैं मेरे भाई, लगातार डेली बेसिस पे लगे हुए हैं। आपके लिए मैं नई से नई क्लासेस लेकर के आता जा रहा हूं, नए से नए टॉपिक लेके आता जा रहा हूं, सिर्फ उस रेवोल्यूशन के लिए जो आपने और हमने मिलकर क्रिएट किया है। अब मेरे भाई उस रेवोल्यूशन के लिए लाइक तो बनता है मेरे भाई, तो लाइक सभी लोग कर दें और शेयर भी बनता है। शेयर आपको करना है क्योंकि जितना शेयर करोगे उतने हमारे रेवोल्यूशन की रीच बढ़ती है, हमारा रेवोल्यूशन उतने बच्चों तक पहुंचता है और बच्चे बच्चे तक गांव-गांव में इस रेवोल्यूशन को पहुंचाना आपकी जिम्मेदारी है, आपकी जिम्मेदारी है मेरे भाई। तो अपनी जिम्मेदारी से पीछे नहीं हटना है, लाइक करते जाना है, शेयर करते जाना है। यही मात्र इस कोर्स की फीस है और यही चीज सिर्फ मुझे मोटिवेट करेगी आपके लिए best of the best content लाने के लिए, आपके लिए टॉप लेवल कंटेंट लाने के लिए और कोर सब्जेक्ट में 100% मार्क्स दिलाने के लिए। सिर्फ इसके लिए आप लोग शेयर करते जाओ ताकि मेरा मोटिवेशन बना रहे और आई विल मेक श्योर कि आप लोगों का मोटिवेशन बना रहे। अब देखो मेरे भाई, अगर GATE ESE में टॉप रैंक लानी है तो आपको ये यूआरएल पता होना चाहिए। क्या यूआरएल है? यूआरएल है tiny URL dot com slash Ankit ESE. Ankit ESE मेरा कोड भी है और टाइनी यूआरएल के अंदर लिंक भी है जहां मेरी सारी फ्री स्पेशल क्लासेस मिलती हैं। और जो क्लासेस आने वाली हैं वो मिलती हैं अपकमिंग स्पेशल क्लासेस में, जो हो चुकी हैं वो सब्जेक्ट वाइज फोल्डर के अंदर मिलेंगी।
Network, machine, power system, signal, analogue, सारी क्लासेस आपको सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट मिल जाएंगी। तो जो भी टॉपिक में दिक्कत है बिल्कुल तैयार करते जाओ, नहीं पढ़ाया तो पढ़ा दूंगा, पढ़ा दिया है तो कवर कर लो। लेकिन आज ही Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लेना मेरे भाई, क्योंकि Unacademy लर्निंग ऐप सबके फोन में होना कंपलसरी है, कंपलसरी है। उस पर फ्री टेस्ट सीरीज मिल रही है। इस संडे एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स का टेस्ट लेने वाला हूं, जिसको डिस्कस करूंगा मंडे को। और इसके अलावा फ्री क्विजेज और फ्री लेक्चर भी अवेलेबल हैं सिर्फ Unacademy लर्निंग ऐप के अंदर। अब इसके अलावा मेरे भाई अगर प्लस पे जुड़ते हो मेरे साथ तो क्या फायदा मिलता है? Daily practice paper, weekly test, test series, previous year question, practice question, crash course, doubt solving, सब चीजें मिलती हैं प्लस पे। यानी प्लस पे अगर कोई एक मेहनती बच्चा आ जाए तो रैंक ना आ पाए ऐसा पॉसिबल नहीं है, क्योंकि लगातार इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर्स का सपोर्ट मिलता चला जाता है। जितनी आपको मदद की जरूरत पड़ेगी, जितनी मेहनत की जरूरत पड़ेगी, उतनी मेहनत हम आपके साथ करेंगे, ठीक है। तो प्लस याद रखना मेरे भाई। और प्लस के प्राइजेस इस मंथ बढ़ने वाले हैं, ये भी याद रखना, ये भी याद रखना, प्लस के प्राइजेस बढ़ने वाले हैं। जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लेना, वरना बाद में पछताओगे। कोड याद रखना Ankit ESE, Ankit ESE से ज्वाइन करने से इमीडिएट 10% डिस्काउंट मिलेगा और डायरेक्टली मुझसे कनेक्ट हो जाओगे, ताकि मेरी गाइडेंस में तैयारी कर पाओ। और मेरे भाई आप जानते हो कि मैं किस लेवल पे वर्क करता हूं, और अगर मैं मेहनत करूंगा आपके साथ तो आपकी तैयारी एकदम नेक्स्ट लेवल जाने वाली है। और आइकॉनिक पे आओगे तो मेरे भाई सोने पे सुहागा हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? यहां मिल जाएगा पर्सनल कोच जो आपके टेस्ट सीरीज का एनालिसिस भी देगा। अगर आप डाउट सेशन रिक्वेस्ट करते हो तो आपके डाउट्स भी आंसर करेगा, और साइड बाय साइड आपकी स्ट्रेंथ वीकनेसेस पे भी काम करेगा, और आपको लगातार शेड्यूल बनवाएगा, स्ट्रेटेजी बनवाएगा, आपका डेली रूटीन बनवाएगा, टाइम मैनेजमेंट सिखाएगा ये पर्सनल कोच, ठीक है। इसके अलावा टेस्ट सीरीज का एनालिसिस अलग से आपको दिया जाएगा, स्टडी मटेरियल अलग से मिलेगा जिसमें कंप्लीट नोट्स और क्वेश्चन बैंक होंगे। इसके अलावा आपको मिलेगा स्टडी प्लानर, एक्सपर्ट गाइडलाइंस और ESE मेंस का क्यू एंड ए प्रैक्टिस। लेकिन एक बात ना भूले मेरे भाई, प्राइसेस बढ़ने वाले हैं। जैसे जैसे मैं बोल रहा हूं उतनी ही करीब आता जा रहा है टाइम, प्राइस बढ़ने वाले हैं। Ankit ESE लगाओ, Unacademy पे आओ, वरना बाद में पछताओ, ऐसा कुछ हो जाएगा मामला, ठीक है। चलो शुरू किया जाए, शुरू किया जाए। तो आज किस बारे में बात करने वाले हैं मेरे भाई? आज हम बात करने वाले हैं स्किन इफेक्ट के बारे में। स्किन इफेक्ट के बारे में बहुत तरीके से पढ़ने वाले हैं, बहुत तरीके से पढ़ने वाले हैं, ठीक है, मजा आएगा। चलो, स्किन इफेक्ट क्या होता है ये तो सब लोग जानते होंगे। स्किन इफेक्ट का मतलब है जब करंट, एसी करंट एक कंडक्टर में सरफेस के अराउंड फ्लो करे, सरफेस के अराउंड फ्लो करे तो उसे कहते हैं स्किन इफेक्ट, उसे कहते हैं स्किन इफेक्ट। बात क्लियर हो रही है?
तो current is distributed near, near the surface of the conductor, it does not go into the bulk of the conductor. Conductor के अंदर तक नहीं घुसता है, करंट के चारों तरफ बाहर बाहर के सरफेस पे फ्लो करता है। उसी को हम लोग क्या कहते हैं? स्किन इफेक्ट कहते हैं मेरे भाई, उसी को कहते हैं स्किन इफेक्ट। अब बात आती है, सर ये तो सबने बता रखा है, ये डेफिनेशन तो किताबों में लिखी है, कॉलेज वालों ने भी बताई है, इसमें आपने क्या बता दिया? बिल्कुल सही बात है, मैंने कुछ जोड़ा तो नहीं है, अब जोड़ूँगा। देखो क्या होता है। <coughs> ये फिगर देखना, ये जो करंट है आई मेरे भाई, आई मेरे भाई, ये ऊपर जा रहा है, ये करंट ऊपर जा रहा है, इससे ये ब्लू कलर की मैग्नेटिक फील्ड बनेगी, इससे ये ब्लू कलर की मैग्नेटिक फील्ड बनेगी। कैसे? करंट की डायरेक्शन में उंगली रख लो तो ये जो फिंगर्स आएँगी ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में कर्ल हो रही है ना, इधर से राइट जा रही है और उधर से लेफ्ट आ रही है, तो ये मैग्नेटिक फील्ड बन गई। अब अगर करंट एसी है तो इससे बनने वाली मैग्नेटिक फील्ड भी ऑल्टरनेटिंग होगी और उस मैग्नेटिक फील्ड से बनने वाला फ्लक्स भी ऑल्टरनेटिंग होगा। बात समझ आ रही है? ऑल्टरनेटिंग करंट से मैग्नेटिक फील्ड भी टाइम के साथ चेंज होगी और उससे बनने वाला फ्लक्स भी समय के साथ चेंज होगा। तो मैं क्या बोलता हूँ मेरे भाई कि एसी करंट, एसी करंट क्या देता है? ऑल्टरनेटिंग एच, और ये क्या देता है? Alternating flux. अब मेरे भाई यहाँ आ जाते हैं फैराडे महाराज, उन्होंने क्या बोला? जब जब फ्लक्स ऑल्टरनेटिंग होगा तब तब क्या इंड्यूस होगा? ईएमएफ। जब जब फ्लक्स ऑल्टरनेटिंग होगा, जब जब फ्लक्स टाइम के साथ वेरी करेगा तो बनेगा ईएमएफ। क्या बनेगा? ईएमएफ। ये किसने बोला? फैराडे ने। लेंज ने बोला मेरे भाई ईएमएफ तो बनेगा बनेगा, साथ साथ ये ईएमएफ अपने कॉज को भी अपोज करेगा, साथ साथ ये ईएमएफ अपने कॉज को भी अपोज करेगा। तो मैं क्या बोलता हूँ, यहाँ से, यहाँ से मैं बोलता हूँ कि ईएमएफ इंड्यूस्ड, ईएमएफ इंड्यूस्ड और it opposes cause of induction, और कॉज ऑफ इंडक्शन क्या है आपका? एच। अब देखो मेरे भाई, इस कारण से, इस कारण से आपके कंडक्टर के अंदर एडी करंट आएँगे। ये जो आईडब्ल्यू है ना, ये आईडब्ल्यू क्या है मेरे भाई? This is your eddy current. ये क्या है?
एडी करंट है। एडी करंट लूप में फ्लो करेगा, एडी करंट लूप में फ्लो करेगा तो एडी करंट ऐसे फ्लो करे कि ये रेड वाली, सॉरी ब्लू वाली मैग्नेटिक फील्ड को अपोज करे। कैसे देखो, ये एडी करंट एंटी क्लॉकवाइज जा रहा है तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड कैसे आ रही है? आउटवर्ड। ये ब्लू वाली कैसे जा रही है? इनवर्ड। ये एंटी क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड्स और ये ब्लू वाली जा रही है इनवर्ड्स। ऐसे देखो, ये वाला क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है, ये वाला क्लॉकवाइज फ्लो कर रहा है तो इसकी मैग्नेटिक फील्ड रेड वाले की जा रही है अंदर और ये ब्लू वाली <coughs> ये ब्लू वाली आ रही है बाहर। तो रेड वाला करंट ऐसा होगा कि इससे जो भी एडी करंट बनेंगे, eddy current should create, eddy current should create magnetic field opposite to H। ठीक है भाई, <coughs> H से उल्टा, H से उल्टा मैग्नेटिक फील्ड बनाना पड़ेगा तभी आपका लेंज लॉ सेटिस्फाई होगा। समझ गए ना? देखो ये वाला जो करंट है ये कैसी मैग्नेटिक फील्ड दे रहा है, ये दे रहा है आउटवर्ड्स और ये है आपकी इनवर्ड्स। ये वाला जो करंट है ये दे रहा है इनवर्ड्स और ये H वाली है आपकी, ये वाला जो करंट है ये दे रहा है इनवर्ड्स और H वाली है आपकी आउटवर्ड्स। अपोज कर रहा है ना, अपोज कर रहा है, यहां तक क्लियर है कि नहीं है? ये मुझे बताओ, ये सब लोगों को दिख रहा है eddy current is opposing the magnetic field created by the current I. Eddy current opposes the magnetic field created by the current I. ये दिख रहा है या नहीं दिख रहा है? सब लोगों को क्लियर है ना? बिल्कुल, एडी करंट भी ऑल्टरनेटिंग होगा मेरे भाई। अब देखो क्या होगा अगर ऐसा हुआ तो यहां पे देखना एडी करंट आया अपवर्ड्स, यहां पे आया डाउनवर्ड्स, डाउनवर्ड्स, अपवर्ड्स, इधर आया अपवर्ड्स, अपवर्ड्स, डाउनवर्ड्स। अब देखो अंदर की तरफ जो एडी करंट आ रहे हैं, जो ग्रीन में दिखा रहा हूं, ये आई के अपोजिट हैं और बाहर वाले एडी करंट आई के सेम डायरेक्शन में है। अंदर वाले अपोजिट हैं, बाहर वाले सेम डायरेक्शन में है, तो बाहर करंट बढ़ जाता है, अंदर करंट हो जाता है कम। जब दोनों सेम डायरेक्शन में तो ऐड हो गए, दोनों अपोजिट हैं तो सब्ट्रैक्ट हो गए। तो eddy current reduces the total current inside the conductor and increases the total current at the surface of conductor. और यही है स्किन इफेक्ट कि ज्यादा करंट कहां फ्लो करता है, सरफेस पे या स्किन पे। स्किन हमारी बॉडी का आउटर सरफेस ही तो है, इसी पे फ्लो कर रहा है ना। कंडक्टर के सरफेस को क्या बोलोगे, कंडक्टर की स्किन। तो कंडक्टर की स्किन पे जब करंट भारी मात्रा में फ्लो करे That is called as the eddy current, that is called as the, uh, skin effect. ठीक है, जो एडी करंट की वजह से बढ़ गया है हमारा टोटल करंट। तो मैं क्या बोल देता हूं यहां पे, देखो आई इंक्रीजेस, क्लियर हुआ सबको? स्किन इफेक्ट का फिनोमिना क्या है, स्किन इफेक्ट का फिनोमिना क्या है, ये क्लियर हो गया? तो आपको बहुत लोग बोलेंगे नॉन यूनिफॉर्म फ्लक्स लिंकेज, ठीक है, बहुत सारे लोग अलग-अलग फंडे आपको देंगे, non uniform flux linkage, filaments में डिवाइड कर लो, लेकिन मेरे भाई कभी क्लैरिटी नहीं मिलती, कभी क्लैरिटी नहीं मिलती है उस चीज से। अब मैंने जो आपको चीज बताई है उससे आपको क्लैरिटी बहुत तगड़ी मिलेगी, उससे आपको बहुत इजीली समझ आ गया है कि कैसे स्किन इफेक्ट की वजह से, कैसे स्किन इफेक्ट की वजह से आपका, सॉरी एडी करंट की वजह से आपका स्किन इफेक्ट आता है। ये चीज आपको बहुत बढ़िया तरीके से समझ आ गई होगी। अरे मेरे भाई मैग्नेटिक फील्ड जब ऐसे जा रही है तो इधर से अंदर घुसी और उधर से बाहर निकली। मैग्नेटिक फील्ड देखो ना, I current ऊपर है, I current ऊपर है, तो मैग्नेटिक फील्ड ब्लू वाली ऐसे बनी, इधर से अंदर गई बोर्ड के और इधर बोर्ड से बाहर आ गई, डॉट और क्रॉस, डॉट और क्रॉस आ गया। ठीक है, अब देखो स्किन इफेक्ट के अंदर हम डिफाइन करते हैं एक term that is called as the skin depth, that is called as the skin depth. अब हम स्किन डेप्थ में क्या कहते हैं? स्किन डेप्थ में हम कहते हैं करंट कंडक्टर के कितना अंदर तक पेनिट्रेट कर पाता है या सरफेस से कितनी डेप्थ तक करंट फ्लो करता है, that is called as the skin depth, that is called as the skin depth. तो देखो मैंने क्या यहां पे दिखाया है कि करंट इतने लेवल तक एग्जिस्ट कर रहा है, इसे कहते हैं स्किन डेप्थ और डेल्टा, स्किन डेप्थ और डेल्टा, यानी सरफेस से कितनी गहराई तक आपका करंट एग्जिस्ट करेगा। एक्चुअल में करंट एग्जिस्ट तो सब जगह करता है, करंट एग्जिस्ट तो सब जगह करता है, लेकिन सबसे ज्यादा करता है सरफेस पे और सबसे कम करता है सेंटर पे। सबसे ज्यादा कहां करता है? सरफेस पे, और सबसे कम कहां करता है एग्जिस्ट? सेंटर पे। लेकिन इफेक्टिवली, इफेक्टिवली कितने डिस्टेंस तक एग्जिस्ट करेगा, that is called as the skin depth, that is called as the skin depth. अब देखो मेरे भाई, करंट डेंसिटी इस तरह से वेरी करती है। अब यहां डी क्या है? D is the depth from सरफेस ऑफ कंडक्टर, कि भैया कहां तक आप देख रहे हो। और डेल्टा क्या है? डेल्टा है स्किन डेप्थ। ये जे क्या है? जे है करंट डेंसिटी। जे क्या है मेरे भाई? J is the current density. अब आप देखो कि सर अगर डिस्टेंस डेल्टा ले लिया जाए, अगर डिस्टेंस डेल्टा ले लिया जाए तो जे होगा J max E to the power minus one, J max E to the power minus one. तो ये करंट डेंसिटी बहुत कम हो गई, J max by E, J max by E. तो करंट डेंसिटी अगर बहुत कम हो जाती है हमारी, अगर करंट डेंसिटी बहुत कम हो जाती है मेरे भाई हमारी, तब हम कह देते हैं कि करंट इसके बाद आएगा ही नहीं। समझ रहे हो? J max by E, J max by E बहुत छोटा हो गया, तो मैंने कहा इससे ज्यादा डेप्थ में जाओगे, इससे ज्यादा डेप्थ में अगर जाओगे तो करंट ना के बराबर आएगा। इसीलिए कहां तक करंट एग्जिस्ट कर रहा है? करंट एग्जिस्ट कर रहा है डेल्टा तक, यानी कि स्किन डेप्थ तक। कहां तक एग्जिस्ट कर रहा है? डेल्टा तक, यानी कि स्किन डेप्थ तक। तो मैक्सिमम करंट डेंसिटी कहां है? सरफेस पे। मिनिमम कहां है? सेंटर पे। समझ गए? तो स्किन डेप्थ वो डेप्थ है जहां जाके करंट डेंसिटी हो गई J max by E, J max by E. अब आप कहोगे सर ये डेल्टा कैसे निकलता है, ये डेल्टा कैसे निकलता है? मेरे भाई पीडीएफ आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे, कल वाला भी और आज वाला भी। अब पीडीएफ को छोड़ के लेक्चर पे ध्यान दे लो, ठीक है। डेल्टा होता है under root two by omega sigma mu. अब यहां ओमेगा क्या है? एंगुलर फ्रीक्वेंसी। सिग्मा क्या है? कंडक्टिविटी। और म्यू क्या है? परमिएबिलिटी। म्यू क्या है? परमिएबिलिटी। तो अब देखो अगर आपका एक कंडक्टर बहुत बेहतरीन कंडक्टर है तो उसका सिग्मा बहुत हाई होगा, उसके अंदर डेल्टा बहुत कम होगा। डेल्टा बहुत कम होगा तो ज्यादातर करंट कहां एग्जिस्ट करेगा? सरफेस के नियर। करंट अंदर उतना ही कम जाएगा। जितना कम डेल्टा करंट उतनी कम गहराई तक फ्लो करेगा। तो जितना अच्छा कंडक्टर, जितना अच्छा कंडक्टर उतना कम करंट का अंदर पेनिट्रेशन, जितना बेहतरीन कंडक्टर उतना कम करंट का अंदर पेनिट्रेशन। बात समझ आया? तो मेरे भाई इसीलिए जो आइडियल कंडक्टर होता है ना, करंट उसके अंदर जाता ही नहीं है, करंट सिर्फ उसके सरफेस पे फ्लो करता है। तो ईएमटी में जो आप शीट करंट की बात करते हो मैग्नेटिज्म में, सरफेस करंट की बात करते हो मैग्नेटिज्म में, वो एक परफेक्ट कंडक्टर है, वो एक परफेक्ट कंडक्टर है जिस कारण से करंट उसके अंदर ना घुस के सारा करंट उसके सरफेस पे से चला गया, सारा करंट उसके सरफेस पे से चला गया। और ये गधा प्रसाद कोई पूछ रहा है कि ओमेगा एंगुलर फ्रीक्वेंसी क्या होती है, तो मेरे भाई ये होती है टू पाई एफ।
Two pi F, ठीक है, जहाँ एफ होगा 50 हर्ट्ज। अब आगे की बात सुनो, बेहतरीन कंडक्टर में करंट अंदर पेनिट्रेट नहीं करता, बेहतरीन कंडक्टर में करंट अंदर पेनिट्रेट नहीं करता, करंट सिर्फ, करंट सिर्फ ऊपर ऊपर फ्लो कर जाता है, करंट सिर्फ ऊपर ऊपर फ्लो कर जाता है। ऐसे ही परमिएबिलिटी बढ़ने से, ऐसे ही परमिएबिलिटी बढ़ने से भी आपकी स्किन डेप्थ कम होती है, स्किन डेप्थ कम होती है। तो हम ये कहते हैं as delta reduces skin effect increases. यानी अगर कभी आप ये बोलो कि भैया स्किन इफेक्ट ज्यादा है इसके अंदर, तो उसका क्या मतलब है, उसका क्या मतलब है स्किन इफेक्ट ज्यादा होने का कि स्किन डेप्थ कम है, स्किन डेप्थ कम है माने स्किन इफेक्ट ज्यादा है। अब मेरे भाई मुझे इतना बता दो, एक छोटा सा सवाल आप लोगों से पूछ रहा हूं कि कहां स्किन इफेक्ट ज्यादा होता है, मशीन या ट्रांसमिशन लाइन? कहां स्किन इफेक्ट ज्यादा होता है, मशीन या ट्रांसमिशन लाइन? जल्दी से जल्दी से जल्दी से चैट के अंदर सारे लोग भर दो। कहां ज्यादा पढ़ने मिलता है स्किन इफेक्ट, कहां ज्यादा अमाउंट में होता है, मशीन या ट्रांसमिशन लाइन? मशीन या ट्रांसमिशन लाइन? जल्दी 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 मेरे भाई, इलेक्ट्रिक फील्ड की नहीं मैग्नेटिक फील्ड की बात हो रही है यहां। अरे जल्दी बताओ भाई कहां ज्यादा होता है। अब बहुत सारे बच्चे बोलेंगे सर ट्रांसमिशन लाइन, क्योंकि आपने मशीन में तो स्किन इफेक्ट के बारे में इतना डिस्कशन ही नहीं किया। आप बोलोगे ट्रांसमिशन लाइन सर मशीन में क्योंकि आपने बात कम की थी तो ट्रांसमिशन लाइन है। तो मेरे भाई <laughs> बहुत लोगों को तो यह भी नहीं पता होगा कि इस चैनल पे मैं मशीन पूरा हिंदी में डिटेल में व्हाइट बोर्ड पे पढ़ाया हूं, जरूर देख लेना। लेकिन, लेकिन मेरे गधा प्रसादो, अब तो गधा प्रसाद भी नहीं गधा प्रसादो, कंडक्टिविटी कॉपर की ज्यादा है, स्किन डेप्थ कॉपर की कम है, तो स्किन इफेक्ट ज्यादा कहां हुआ? मशीन में। मशीन में ज्यादा हुआ क्योंकि ट्रांसमिशन लाइन बनी है एल्यूमिनियम की, उसकी कंडक्टिविटी कम है, डेल्टा ज्यादा है, डेल्टा ज्यादा है तो स्किन इफेक्ट कम है, डेल्टा ज्यादा है तो स्किन इफेक्ट उसका कम आएगा। स्किन इफेक्ट ज्यादा किसमें आएगा? कॉपर में या मशीन में, कॉपर में या फिर मशीन में, समझ गए? तो मशीन के अंदर ज्यादा स्किन इफेक्ट होता है as compare to transmission line, ठीक है। अब वो अलग बात है, हम लोग पढ़ते ज्यादा power systems के अंदर हैं, वो तो अपनी अपनी इच्छा है, मशीन के अंदर पढ़ लो, बात तो यही है, कंसेप्ट तो यही है। चमक गया। अब देखो मैं आपको दिखाता हूं स्किन डेप्थ। अब देखो जैसे जैसे आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे, जैसे जैसे आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाओगे, देखो as frequency increases delta decreases. Now in DC frequency is zero, तो डेल्टा टेंड्स टू इंफिनिटी, ध्यान से देखते चलना, अगर लाइफ में आम जिंदगी से मेंटोस जिंदगी में आना है तो देखते चलो। तुम लोग से पूछूँगा तो गलत ही आंसर दोगे। अब ये मत पूछना सर ये जे मैक्स कैसे आ गया, ई की पावर जीरो होता है वन, ई की पावर जीरो होता है वन, तो करंट डेंसिटी क्या आ गई, कांस्टेंट। तो इसीलिए मेरे भाई डीसी के अंदर कोई स्किन इफेक्ट नहीं देता, डीसी के अंदर कोई स्किन इफेक्ट नहीं होता है। ये देखो करंट पूरा यूनिफॉर्म है, ये जो येलो वाला रीजन है ना ये करंट है, तो येलो वाला हिस्सा पूरे में फैला हुआ है, येलो वाला हिस्सा पूरे में फैला हुआ है, यानी करंट डेंसिटी कांस्टेंट है, करंट डेंसिटी कांस्टेंट है। अगली बात देखो, जब आपने 60 हर्ट्ज लिया तो करंट डेंसिटी बाहर के एरिया में है, इधर करंट नहीं है, इधर करंट नहीं है। आपने फ्रीक्वेंसी और बढ़ा दी, डेल्टा और कम हो गया, यानी करंट जितना फ्रीक्वेंसी बढ़ाते जाओगे उतना ही बाहर की तरफ रहेगा, उतना ही बाहर की तरफ रहेगा। अब कोई बच्चा मुझसे यह पूछेगा कि सर फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से डेल्टा कम क्यों हुआ, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से लॉजिकली डेल्टा कम क्यों हुआ? बताते हैं, बताते हैं मेरे भाई। देखो क्या होता है, एडी करंट लॉस, अब थोड़ा मशीन में जा रहा हूं, ठीक है, तो आपको यहां पे यह पता <coughs> होना चाहिए कि एडी करंट हो या एडी करंट लॉस हो, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है फ्रीक्वेंसी के, और एडी करंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है सिग्मा के, वन बाय रो के। तो अब खुद सोचो ना, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से या सिग्मा बढ़ाने से, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से या सिग्मा बढ़ाने से एडी करंट बढ़ता है, एडी करंट बढ़ता है, और अगर एडी करंट बढ़ेगा तो ऑब्वियसली करंट बाहर की तरफ बढ़ जाएगा, अंदर की तरफ कम हो जाएगा। यही तो किया था एडी करंट ने। देखो एडी करंट ने अंदर वाला करंट कम कर दिया था, बाहर वाला बढ़ा दिया था। अगर ये एडी करंट ज्यादा अमाउंट में आया तो अंदर वाला करंट और कम हो जाएगा, बाहर वाला करंट और बढ़ जाएगा। इसीलिए आपकी स्किन डेप्थ किस पे डिपेंड करती है? फ्रीक्वेंसी पे और कंडक्टिविटी पे, फ्रीक्वेंसी पे और कंडक्टिविटी पे। यानी जितनी हाई फ्रीक्वेंसी की बात करोगे उतना कम सरफेस को पेनिट्रेट कर पाएगा करंट। इसका जो सबसे बड़ा एप्लीकेशन है ना वो ईएम वेव में आता है। ईएम वेव को अगर किसी मेटल पे, किसी कंडक्टर पे इंसिडेंट किया जाए, मेटल पे कंडक्टर पे इंसिडेंट किया जाए, तो ईएम वेव कितना उस कंडक्टर के अंदर घुसती है उसे भी कहते हैं स्किन डेप्थ, उसे भी कहते हैं स्किन डेप्थ। बात समझ आ रही है?
कंडक्टर के अंदर कितना एक ईएम वेव घुसी उसे क्या कहोगे? स्किन डेप्थ। अब बात है आपको स्किन डेप्थ में ईएम वेव क्यों देखनी है। देखो मेरे भाई ध्यान से सुन लेना मेरी बात को, बहुत अच्छी बात बताने जा रहा हूं। मान लो कोई इंस्ट्रूमेंट है, आप नहीं चाहते बाहर जो आवारा इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड है वो उसे इफेक्ट करें, आप नहीं चाहते बाहर घूमने वाली इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड उस इंस्ट्रूमेंट तक पहुंचे, तो मेरे भाई चारों तरफ कंडक्टर लगा दो। अब जो कोई ईएम वेव आएगी वो कंडक्टर के अंदर घुस नहीं पाएगी। कहां तक घुसेगी? डेल्टा तक। आप डेल्टा से ज्यादा मोटा कंडक्टर ले लो, अगर उसका डेल्टा वन एम एम है, आप पांच एम एम का थिकनेस वाला कंडक्टर लगा दो तो वन एम एम तक तो जाएगी वेव, लेकिन पांच एम एम अंदर, पांच मिलीमीटर अंदर घुस के उस इंस्ट्रूमेंट तक नहीं जाएगी। इसे कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक शील्डिंग। क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक शील्डिंग। तो जहां इंस्ट्रूमेंट आपके हाईली एक्यूरेट, हाईली प्रिसाइज होते हैं, वहां हम लोग ये कोशिश करते हैं बाहर घूमने फिरने वाली इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड इंस्ट्रूमेंट को असर ना डाले, तो चारों तरफ से उसे शील्ड करना अनिवार्य है। समझ गए? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक शील्डिंग में भी स्किन इफेक्ट का काम आता है। अब आप कहोगे सर स्किन इफेक्ट से समस्या क्या है? समस्या क्या है? देखो स्किन इफेक्ट से क्या होता है, आपका इफेक्टिव एरिया रिड्यूस हो जाता है। जितने एरिया से करंट फ्लो करता है वो एरिया रिड्यूस हो जाता है। तो हम कहते हैं आर डी सी क्या होता है, रो एल बाय ए। अब ये ए क्या है? ए है आपका टोटल एरिया। हम कहते हैं आर ए सी होता है rho L by capital A. Capital A क्या है? Effective area. अब ऑब्वियसली स्किन इफेक्ट के चलते करंट कम एरिया में एग्जिस्ट करता है, तो it is less than small A, तो R A C is greater than R D C. तो एसी सप्लाई को ज्यादा रेजिस्टेंस ऑफर होता है as compare to DC. AC supply को रेजिस्टेंस ज्यादा ऑफर होता है एज कंपेयर टू डीसी, जिससे कि लॉसेस बढ़ेंगे। तो ये मशीन में भी हार्मफुल है, power systems में भी हार्मफुल है। आपके लॉसेस का बढ़ना, लॉसेस का बढ़ना दोनों जगह हार्मफुल है, ठीक है। और मेरे भाई मैं यहां पे लिख देता हूं R A C by R D C is called as factor. ये it is called as the factor of skin effect. कि स्किन इफेक्ट के कारण रेजिस्टेंस में कितना चेंज आया, R A C by R D C, R A C by R D C. ये बात चमक गई सबको। स्किन इफेक्ट, स्किन इफेक्ट पूरा डिटेल में क्लियर है या नहीं, जल्दी बता दो। पूरा डिटेल में सब लोगों को क्लियर है या नहीं। और ये जो फैक्टर आता है ना, ज्यादातर 1.2 से 1.3 रहता है इन केस ऑफ 50 हर्ट्ज। 50 हर्ट्ज पे 1.2 से लेके 1.3 तक वेरी करता है।
ठीक है, चलो अब आते हैं अगले कंडक्टर पे। जैसा मैंने आपको बताया था कहानी सुनाऊँगा, तो आपको सॉलिड कंडक्टर में क्या परेशानी है? सबसे बड़ी परेशानी है सॉलिड कंडक्टर के अंदर स्किन इफेक्ट, जिस कारण से कंडक्टर पूरा यूज नहीं हो पाया और कंडक्टर में करंट सिर्फ कम एरिया के अंदर फ्लो किया। तो अब उस परेशानी को हटाने के लिए अगले कंडक्टर पे चलते हैं, स्ट्रैंडेड कंडक्टर। स्ट्रैंडेड कंडक्टर, अब स्ट्रैंडेड कंडक्टर क्या होता है? जो पतली पतली वायर से बनता है, उन्हें आपस में ऐसे ट्विस्ट करके जब लपेट के वायर बना देते हैं, इस तरह की वायर बना देते हैं, तो उसे कहते हैं मेरे भाई स्ट्रैंडेड कंडक्टर। तो stranded conductor consist of multiple strands that are twist together, that are twisted together to form a total conductor, to form a total conductor. तो ये जो पतली पतली वायर है, मैं यहाँ अगर शेड करूँ, ये जो पतली पतली एक एक वायर है, इसको आप बोलते हो स्ट्रैंड। क्या बोलोगे इसको? स्ट्रैंड। और ये पूरी मोटी वायर को बोलोगे स्ट्रैंडेड कंडक्टर, स्ट्रैंडेड कंडक्टर। अब आप कहोगे सर इससे स्किन इफेक्ट में क्या भला होगा, अभी उस पे आता हूँ, अभी के लिए रुको, आगे बताऊँगा क्या फायदा होगा। अब देखो, अगर सारे स्ट्रैंड्स इसके अंदर सारी पतली पतली वायर एक ही मटेरियल की बने तो उसे कहते हैं होमोजीनस स्ट्रैंडेड कंडक्टर। अगर सबका रेडियस और सबका मटेरियल सेम है तो that is homogeneous stranded conductor. अगर सारी वायर, अगर सारी वायर एल्यूमिनियम से बने, अगर सारी वायर एल्यूमिनियम से बने तो उसे कहते हैं all aluminium conductor. All aluminium conductor का मतलब क्या होगा? All strands, all strands are made of aluminium. All strands are made of aluminium. ठीक है मेरे भाई। अब देखो इसमें ना रैंडमली वायर्स नहीं आती हैं, रैंडमली वायर्स नहीं आती हैं, बिल्कुल ईच स्ट्रैंड लैमिनेटेड होता है, हर एक स्ट्रैंड इसके अंदर लैमिनेटेड होता है। बा, बा, बात को ध्यान से सुनना, इसके अंदर randomly number of wire place मत करना। यहाँ अगर सेंटर में एक वायर है तो उसके अगली लेयर में कितनी है? छह है। इसके अगली लेयर में आती है बारह, उसके अगली लेयर में आती है अट्ठारह, इस तरह से चलता है। ठीक है, तो ये फिक्स है, ये पैटर्न फिक्स है कि पहले एक वायर आएगी, उसके बाहर छह वायर आएँगी, उसके बाहर बारह वायर आएँगी, ये फिक्स चलता है, ये फिक्स चलता है मेरे भाई। यहाँ लैमिनेशन का मतलब है इंसुलेशन कोटिंग होती है कि वायर एक दूसरे को टच ना करें। अगर वायर एक दूसरे को टच करेंगी तो स्ट्रैंडेड बनाने का कोई फायदा नहीं है, तो इनके ऊपर कोटिंग दी जाती है ताकि करंट एक वायर से दूसरी वायर के अंदर एंटर ना करे। अब बात है स्किन इफेक्ट कैसे कम हुआ। देखो आपको क्या पता है कि स्किन डेप्थ है ठीक है, तो दिस इज इंडिपेंडेंट, ध्यान से देखना, independent of size of conductor. मेरे भाई आपका कंडक्टर मोटा है, पतला है, छोटा है, लंबा है, क्या होगा उसके साइज से डेल्टा इंडिपेंडेंट है, डेल्टा इंडिपेंडेंट है। तो अगर आप सॉलिड कंडक्टर लेते तो भी करंट कितनी डेप्थ तक पेनिट्रेट करता, करंट पेनिट्रेट करता डेल्टा डेप्थ तक, डेल्टा डेप्थ तक। और जब आपने स्ट्रैंडेड लिया तो हर एक में कितना पेनिट्रेट करेगा बंधु, हर एक में कितना पेनिट्रेट करेगा, हर एक में पेनिट्रेट करेगा डेल्टा तक, हर एक में पेनिट्रेट करेगा डेल्टा तक। अब मुझे ये बताओ, ज्यादा एरिया, ज्यादा एरिया में कहां फ्लो कर रहा है करंट, सॉलिड में या स्ट्रैंडेड में? सॉलिड में या स्ट्रैंडेड में करंट कहां ज्यादा एरिया में फैला हुआ है, कहां ज्यादा एरिया में करंट स्प्रेड है? जल्दी से बता दो, जल्दी से सब लोग आंसर कर दो। Where current spreading is more, whether in solid और वेदर इन स्ट्रैंडेड। मुझे जल्दी से आंसर दे दो सभी के सभी, और सबका आंसर एक ही होगा मेरे भाई, here effective, effective cross section area increases. अगर इफेक्टिव क्रॉस सेक्शन एरिया बढ़ गया तो एसी रेजिस्टेंस डिक्रीजेस, या ये कह दो स्किन इफेक्ट डिक्रीजेस। इस तरह से स्ट्रैंडेड कंडक्टर के अंदर आपका स्किन इफेक्ट कम आता है as compare to solid conductor. Solid के मुकाबले स्ट्रैंडेड में स्किन इफेक्ट कम होता है, स्ट्रैंडेड के अंदर रेजिस्टेंस कम होता है as compare to a solid conductor. Solid के मुकाबले स्ट्रैंडेड में स्किन इफेक्ट आपका कम आता है। ये बात क्लियर हो गई सबको? ये बात क्लियर है? चलो यहां तक हमें समझ आ गया तो मेरे भाई कहानी आगे बढ़ती है। अब सबसे पहले देखो, फिर से रिविजिट कर लेते हैं अपनी पूरी कहानी। सबसे पहले मैंने बताया कि सिंगल स्ट्रैंड कंडक्टर आया। आपने पूछा सर सर्कुलर ही क्यों होती है वायर, वायर सिलेंड्रिकली क्यों होती है? मैंने बोला मेरे भाई अगर और कोई शेप लोगे उसमें एजेस आएंगे, एजेस पे चार्ज डेंसिटी ज्यादा होगी, जहां चार्ज डेंसिटी ज्यादा होगी वहां इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा होगी, इलेक्ट्रिक फील्ड ज्यादा होगी तो कोरोना ज्यादा होगा, बात खत्म, सिलेंड्रिकल आएगी। ठीक है, इसके बाद आपने पूछा सर क्यों ना हॉलो कंडक्टर ले लिया जाए। मैंने बोला मेरे भाई हॉलो में बड़ा फायदा है कि उसका आउटर रेडियस ज्यादा आएगा, सेम करंट के लिए तो उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड कम आएगी, कोरोना कम आएगा, तो हॉलो इज एन एडवांटेज। लेकिन हॉलो के अंदर मैकेनिकल स्ट्रेंथ कम होगी तो वायर लटक जाएगी, वायर का सैग बढ़ जाएगा। तो आपने बोला फिर सर हॉलो का कहां यूज करें? तो मैंने बोला मेरे भाई हॉलो को यूज कर लो बस बार में, वहां कई सारी वायर्स आती हैं तो इलेक्ट्रिक फील्ड का ज्यादा प्रॉब्लम बस बार पे रहता है, वहां हॉलो लगाओगे, इलेक्ट्रिक फील्ड घटाओगे तो कोरोना घट जाएगा। आपने कहा ठीक है सर, तो वायर लगा लेंगे सॉलिड। मैंने कहा नहीं मेरे भाई पिक्चर अभी बाकी है। मैंने बोला सॉलिड के अंदर आ जाएगा स्किन इफेक्ट, जिससे कि रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा, लॉसेस बढ़ जाएंगे, एफिशिएंसी कम हो जाएगी। अब आप हो गए पजल, अब क्या करें सर? अब मैंने बोला मेरे भाई इसका उपाय है स्टैंडर्ड, स्टैंडर्ड कंडक्टर लाओ, करंट का इफेक्टिव एरिया बढ़ाओ, रेजिस्टेंस घटाओ, स्किन इफेक्ट घटाओ। तो इससे हमें पता चल गया स्टैंडर्ड कंडक्टर का एडवांटेज क्या है, it has less skin effect as compare to a solid conductor. लेकिन अब मेरे भाई, लेकिन अब मेरे भाई बात आती है सर सिक्के के हमेशा दो पहलू होते हैं सर, हमेशा कॉइन के टू साइड्स होते हैं। अगर कुछ फायदा है तो ऐसा तो नहीं होगा सर कि कुछ ना कुछ नुकसान ना हो। कहां कैच है, कहां कैच है, उसके लिए पढ़ते हैं कंपैरिजन, उसके लिए पढ़ते हैं कंपैरिजन। स्टैंडर्ड Conductors का मैकेनिकल स्ट्रेंथ कम होता है as compare to solid conductor. कहते हैं ना united we stand divided we fall, united we stand divided we fall. अब मान लो मेरे भाई, मान लो कि ये सॉलिड एक है, इसका स्ट्रेंथ काफी ज्यादा है, ये नहीं टूटेगा जल्दी, लेकिन इसको पतली पतली वायर्स में डिवाइड कर दो तो ये फ्लेक्सिबल हो जाएगा। देखा है ना, ये जो तारे लटकी रहती हैं खंबे पे, तारे जो लटकी रहती हैं टावर पे, तारे जो लटकी रहती हैं टावर पे, ये टावर्स की अगर वायर देखोगे तो फोल्ड हो जाती है, वो फोल्ड हो जाती है, वो इजीली ट्विस्ट हो जाती है क्योंकि उसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ कम है। वहीं अगर आप एक रॉड ले लो या एक सरिया ले लो जो कि बिल्डिंग बनाने के काम में आता है, आप उसे नहीं मोड़ सकते। आप उतने रेडियस की वायर को तो मोड़ दोगे लेकिन आप उस सरिये को नहीं मोड़ पाओगे। तो इससे क्या मालूम चला, स्टैंडर्ड कंडक्टर की मैकेनिकल स्ट्रेंथ कम है। अब आपने कहा सर ये तो बड़ा फायदे वाली बात हो गई, क्योंकि वायर को अगर मोड़ लेंगे तो उसे ट्विस्ट करके लपेट के ट्रांसपोर्ट भी कर सकते हैं मेरे भाई, क्योंकि वायर कई कई किलोमीटर की होती है, वायर ऐसी नहीं होती है कि भैया 200 मीटर 100 मीटर की। अगर 100 मीटर का भी सरिया ले लिया जाए, सोच के देखो 100 मीटर का सरिया ट्रक के बाहर निकल जाएगा, उसको ट्रांसपोर्ट कहां से कर दोगे। लेकिन वायर फ्लेक्सिबल है तो बॉबलिन पे आप उसे राउंड कर लो। बॉबलिन क्या होता है, जो बड़े-बड़े टायर होते हैं ना, बड़े-बड़े टायर होते हैं, उस पर राउंड करके आराम से उसे ट्रांसपोर्ट कर लो, और जहां उसे आपको ले करना है, जहां उसे टांगना है, वहां उसे टांग लेना। लेकिन साथ ही साथ मैकेनिकल स्ट्रेंथ घटने का एक नुकसान भी है, वो है ये। अभी इस पॉइंट पे आऊंगा सैग, अभी उस पे आऊंगा मैं सैग पे, कि मैकेनिकल स्ट्रेंथ घटने का फायदा क्या है ट्विस्टिंग, और नुकसान क्या है सैग। इसके अलावा देखो क्या हुआ, यहां इसका सरफेस, यहां इसका सरफेस नॉन यूनिफॉर्म हो गया, यहां इसका सरफेस आपका नॉन यूनिफॉर्म हो गया।
अब अगर बंधु सरफेस नॉन यूनिफॉर्म हो गया तो जहां जहां एरिया कम है, जहां जहां एरिया कम है <coughs> यहां पे कोरोना ज्यादा होगा। मैंने बताया था ना, जहां शार्प एज बनता है वहां कोरोना ज्यादा होता है, वहां कोरोना ज्यादा होता है। इसी वजह से मेरे भाई, इसी वजह से क्या होता है, कोरोना लॉस इज मोर। ठीक है, ये वाला पॉइंट देखो, surface of stranded conductor is not smooth, so electric field is non uniform and hence corona loss is more, corona loss is more. अब इसके अलावा, इसके अलावा देखो ये वायर जो है ना, आप लपेट लपेट के ले जा रहे हो, देखो ऐसे ले जा रहे हो, ठीक है, ऐसे घुमा के ले जा रहे हो, ये सीधी नहीं जा रही है, ये सीधी नहीं जा रही है वायर, आप इसको ट्विस्ट करके ले जा रहे हो, आप इसको ट्विस्ट करके ले जा रहे हो, तो ये वायर का एक्चुअल पैटर्न कैसा है, कुछ इस टाइप से। अगर आप वायर को ऐसे ले जाओगे तो इसकी लेंथ इस डिस्टेंस डी से तो ज्यादा होगी, वायर की एक्चुअल लेंथ डिस्टेंस डी से ज्यादा होगी ना, यानी कंडक्टर की ज्यादा लेंथ लगेगी, यानी कंडक्टर की ज्यादा लेंथ लगेगी। और कंडक्टर की अगर ज्यादा लेंथ लग गई मेरे भाई, तब क्या होगा, कंडक्टर की ज्यादा लेंथ लग गई तो उसका रेजिस्टेंस भी बढ़ेगा। लेकिन आप कहोगे सर स्किन इफेक्ट की वजह से तो रेजिस्टेंस कम हो रहा था, अभी तो आपने बोला यहां स्किन इफेक्ट कम है तो रेजिस्टेंस कम आता है, यहां स्किन इफेक्ट कम है मेरे भाई तो मैंने बोला था रेजिस्टेंस कम आता है। अब दो चीजें हो गई, लेंथ बढ़ने से रेजिस्टेंस बढ़ गया और स्किन इफेक्ट कम होने से रेजिस्टेंस कम हो गया। डोमिनेट करता है स्किन इफेक्ट, इसी वजह से ओवरऑल रेजिस्टेंस घटेगा। यानी स्किन इफेक्ट अगर 5 ओम घटा रहा है तो लेंथ 2 ओम बढ़ा रही है, लेंथ 2 ओम बढ़ा रही है, स्किन इफेक्ट 5 ओम घटा रहा है, तो नेट रिडक्शन ही आना है 3 ओम का। तो overall, overall the resistance reduces, overall the resistance reduces. अब एक गधा प्रसाद का क्वेश्चन है, ट्विस्ट क्यों किया मेरे भाई? ऐसे सीधी सीधी वायर अगर लगा दी तो खंबे पे पकड़ के तुम खड़े रहोगे, उसे पकड़ के लटके रहोगे क्या कि खुले ना वायर? अगर मेरे भाई कोई कनेक्शन खुलना नहीं होता, घर में कभी नहीं देखा इलेक्ट्रिशियन दो वायर को लेता है ट्विस्ट कर देता है ताकि वो अनवाउंड ना हो, ताकि वो एक साथ रहें। आप पतली पतली वायर्स को एक साथ ऐसे गट्ठा बना के कैसे होल्ड करोगे? It is practically impossible, it is practically impossible. ठीक है, बट कौन समझाए? कॉमन सेंस नाम की जो सेंस होती है, जो सब्जेक्ट होता है, वो किसी स्कूल कॉलेज में नहीं पढ़ाया जाता ना। अब देखो आखिरी पॉइंट कि सैग कंडक्टर का बढ़ जाता है। भाई पतली वायर होगी, हल्की वायर होगी, कम स्ट्रेंथ वाली वायर होगी तो वो लटक जाएगी। अब आप एक चीज सोचो, एक सरिया पकड़ो, एक सरिया को एक एंड से पकड़ लो, देखो जैसे मैंने ये पकड़ लिया, ये पकड़ लिया ना, ये नहीं गिर रहा, ये नहीं गिर रहा क्योंकि ये सॉलिड है। वहीं अगर ये स्ट्रैंडेड होता, वहीं अगर ये स्ट्रैंडेड होता तो ये लटक गया होता, ये लटक गया होता मेरे भाई। तो सैग आ जाता है जब वायर की टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होती है या वायर की मैकेनिकल स्ट्रेंथ कम होती है। ये सैग का फॉर्मूला क्या होता है, आप इसे कह सकते हो W L square by eight T. W क्या है? डेंसिटी। मैं रो लिख देता था, लेकिन एक बच्चे ने बोला सर किताबों में डब्ल्यू लिखा है तो चलो डब्ल्यू। मैं पहले डेंसिटी को रो लिखता था। एल होता है स्पैन लेंथ, एल क्या होता है? स्पैन लेंथ, और टी क्या होता है? Tensile strength, tensile strength. अब आप कहोगे सर लटक गई तो लटक गई, इसमें आपका क्या गया? मेरे भाई मेरा कुछ नहीं गया, चला तुम्हारा जाएगा अगर तुम इसके नीचे से चले गए, चला तुम्हारा जाएगा अगर तुम इसके नीचे से चले गए, क्योंकि ये वायर तुम्हें खींच के अपने पास बुला लेगी कि आओ मुझे पकड़ लो, ठीक है। और तुमने पकड़ लिया तो फिर तो क्या होगा मेरे को बताने की जरूरत ही नहीं है, मेरे को बताने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। ये तो समझ ही गए होगे ना क्या होगा अगर वायर ने खींच लिया मेरे भाई, वायर ने खींच लिया तो समझ रहे हो ना क्या होगा। इसीलिए सैग बढ़ने से ये जो एच होता है ना, इस एच को बोलते हैं क्लियरेंस, क्लियरेंस कम हो जाता है, क्लियरेंस कम हो जाता है। और क्लियरेंस अगर कम हो गया तो मेरे भाई नीचे से गुजरने वाले के लिए जान मान की हानि हो सकती है, इसीलिए क्लियरेंस हाई रहना जरूरी है। अब बात है क्लियरेंस बढ़ाएँ कैसे। देखो ये मैंने दिखाया भी है, ये क्लियरेंस बढ़ाएँ कैसे, how to increase clearance. Main बात ये है ना, सैग से मुझे कोई समस्या नहीं है अगर आप क्लियरेंस बढ़ा पाओ। आप कहोगे सर क्लियरेंस बढ़ाने का सबसे आसान तरीका है इंक्रीज टावर हाइट, कंडक्टर और ऊँचा लटका दो। मैं कहूँगा वाह मेरे भाई बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। लेकिन मेरे भाई जब टावर और ऊँचा बनाओगे तो उसकी कॉस्ट बढ़ जाती है। क्या हो जाती है? कॉस्ट इंक्रीजेस, कॉस्ट आपकी बढ़ जाती है अगर टावर की हाइट बढ़ाओगे। और ये चीज हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, ये चीज हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते कि कॉस्ट बढ़ जाए। दूसरा आप कहोगे सर सैग रिड्यूस कर लो, आप कहोगे सर सैग रिड्यूस कर लो, अरे भाई बहुत ही बढ़िया, सैग रिड्यूस कर लो, सैग रिड्यूस कर लो। अब सैग रिड्यूस करने के लिए आप क्या करोगे, एक तो रिड्यूस करोगे स्पैन लेंथ, अब ये स्पैन लेंथ क्या होती है? ये दो टावर्स के बीच का डिस्टेंस होती है, ये होती है स्पैन लेंथ, दो टावर्स के बीच का डिस्टेंस, ठीक है। लेकिन अगर ऐसा करोगे तो यहां पे क्या चाहिए? मोर नंबर ऑफ टावर्स, तो यहां पे भी कॉस्ट बढ़ जाएगी। अब आखिरी रास्ता बचा आपके पास, इंक्रीज टेंसाइल स्ट्रेंथ। आप कहोगे सर कंडक्टर की स्ट्रेंथ क्यों नहीं बढ़ा देते? मैं कहूंगा बिल्कुल बढ़ाएंगे मेरे भाई, बिल्कुल बढ़ाएंगे। अब आप लोग कह रहे हो बढ़ा देते हैं तो बढ़ाएंगे ही बढ़ाएंगे, ठीक है। तो टेंसाइल स्ट्रेंथ अगर बढ़ाएंगे तो उससे सैग कम हो जाएगा। इसीलिए कहानी में बात आगे बढ़ती है, हम चलते हैं अगले कंडक्टर की तरफ, कंपोजिट स्ट्रैंडेड, ठीक है। इससे पहले अगले कंडक्टर का आपके सामने अगले कंडक्टर को पेश किया जाए, फिर से कहानी रिविजिट कर लेते हैं। सबसे पहले आया सॉलिड कंडक्टर, समस्या क्या थी? स्किन इफेक्ट। आया स्ट्रैंडेड कंडक्टर, दो समस्याएं हैं, कोरोना और सैग। सैग कम करने के लिए गए अगले कंडक्टर पे, क्या गए? Composite stranded conductor, composite stranded conductor. अब मानस का डाउट है वायर्स को हम लोग इंसुलेशन क्यों नहीं देते? मेरे भाई इतना कोई नहीं सोचता कि खंबे पे जाकर के वायर में भी कोई जाकर के कोई परेशानी करेगा। कॉस्टिंग अगर बढ़ गई ना 200 किलोमीटर वायर की, तुम्हारे बिल की कॉस्ट बढ़ जाएगी, और बिल की कॉस्ट बढ़ गई तो मेरे भाई क्या होगा, तुम्हारे घर का फाइनेंशियल बिगड़ जाएगा। अब ऐसा क्यों करें, ऐसा क्यों करें मेरे भाई? अब ऐसा तो कोई होगा नहीं जो ऊपर जाके लटक जाए, और लटक गया तो फिर उसे भगवान भी नहीं बचा सकता। तो इसीलिए हम लोग ऊपर इंसुलेशन देते नहीं है। हम मान के चलते हैं कि तुम जैसे बच्चे इतने होशियार हो कि ट्रांसमिशन लाइन से बच के निकलोगे, फिर भी जाके उंगली करोगे तो आगे तो तुम्हारे ऊपर है फिर। चलो अब आ गए कंपोजिट स्टैंडर्ड पे। हमने बोला हमें सैग कम करना है, हमने बोला हमें सैग कम करना है, टेंसाइल स्ट्रेंथ बढ़ानी है। अरे भैया बीच का एक जो कंडक्टर है, बीच का एक जो स्ट्रैंड है, ये डिफरेंट मटेरियल का बना दो। जैसे वो होमोजीनस स्ट्रैंडेड कंडक्टर था ना, ये कंपोजिट है। कंपोजिट का मतलब एक से ज्यादा मटेरियल यूज हुए हैं। कंपोजिट का मतलब एक से ज्यादा मटेरियल यूज हुए हैं, और उसी के लिए हमने इसको बोला कंपोजिट स्ट्रैंडेड। तो क्या करते हैं, बीच का कंडक्टर स्टील का बना देते हैं, बीच का कंडक्टर स्टील का बना देते हैं। जो स्टील का कंडक्टर है इसका काम है बस इसकी ताकत को बढ़ाना, इसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाना, ना कि करंट कैरी करना। उसे करंट कैरी नहीं करना है, उसे बस क्या करना है, इस कंडक्टर को मजबूत करना है, जिससे ये लटके कम या इसका सैग कम हो जाए। तो हम क्या कहते हैं, सेंट्रल और internal strands are replaced with new strands having good mechanical and tensile strength, having good mechanical और टेंसाइल स्ट्रेंथ। अंदर वाले स्ट्रैंड्स को ऐसे स्ट्रैंड से रिप्लेस कर दो जिसके अंदर मैकेनिकल स्ट्रेंथ ज्यादा हो। तो ज्यादातर क्या करते हैं, बीच वाले स्ट्रैंड्स को रिप्लेस कर देते हैं, बीच वाले स्ट्रैंड्स को रिप्लेस कर देते हैं स्टील से। किससे कर देते हैं? स्टील से कर देते हैं। अब स्टील के अंदर कंडक्टर बनता है ए सी एस आर। क्या फुल फॉर्म है बताना? एल्यूमिनियम कंडक्टर स्टील रीइंफोर्स्ड। मेरे पास ऐसे ऐसे बच्चे आते हैं जो रीइंफोर्स की स्पेलिंग लिखते हैं, रेनफोर्स, रेनफोर्स बताते हैं, R A I N F O R C. और अब तुम में से भी ऐसे कुछ बच्चे छुपे बैठे होंगे जिन्हें आज तक रीइंफोर्स की स्पेलिंग नहीं पता होगी, ठीक है। अब देखो मेरे भाई, ये बीच में ना आपको शायद नजर ना आ रहा हो, ये बीच का मटेरियल डार्क है। ये सारे स्टैंड किसके हैं? ये स्टील के हैं, बीच वाले डार्क हैं, और बाहर वाले सारे किसके हैं? एल्यूमिनियम के। तो बीच में जो है ना स्टील की वायर्स देके इसकी स्ट्रेंथ को बढ़ा देते हैं। ध्यान से देखोगे तो बीच वाला डार्क नजर आएगा, बीच वाला डार्क नजर आएगा, तो इसकी स्ट्रेंथ को बढ़ा दिया जाता है। और करंट कैरी करने का काम बाहर वाले स्ट्रैंड करेंगे, बीच वाले स्ट्रैंड सिर्फ उसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाएँगे, बीच वाले स्ट्रैंड सिर्फ उसकी स्ट्रेंथ को इंक्रीज करते हैं। अब बात यह आती है how to decide the number of strand in each layer. इसका फॉर्मूला होता है मेरे भाई three x square plus three x plus one. अब वन लेयर के लिए एक्स जीरो रखोगे, एन आ गया वन। टू लेयर के लिए एक्स वन रखोगे, एन आएगा सेवन। सेवन का मतलब बीच में एक, बाहर छह। अब ऐसे ही थ्री लेयर के लिए एक्स रखोगे टू, तो एन आएगा twelve plus six plus one, nineteen, which is one plus six plus twelve. ऐसे चलता है, ठीक है, वन प्लस सिक्स प्लस ट्वेल्व। अब मेरे भाई इसका मतलब सबसे अंदर एक, फिर उसके बाहर छह, फिर उसके बाहर बारह। तो एग्जाम में जब ड्रॉ करो ना, अपनी मर्जी से गोले गोले बनाते मत चले जाना, इस नंबर के हिसाब से जाओगे। ये फॉर्मूला, ये फॉर्मूला आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। बर्ड को शॉक क्यों नहीं लगता, बर्ड को शॉक क्यों नहीं लगता, ये मैं पढ़ा दूँगा कभी आपको टाइम निकाल के, इसकी चिंता मत करो, बता दूँगा। Overall diameter of stranded conductor, देखो अब अगर आप ऐसे लोगे ना, मैं हाथ से ही बना रहा हूं, देखो क्या होता है, अगर आप ऐसे देखोगे ओवरऑल डायामीटर तो टू लेयर में कितना आ रहा है, थ्री डी आ रहा है ना, थ्री डी आ रहा है। तीन सर्कल का डायमीटर ऐड हो गया ना, तीन सर्कल का डायमीटर ऐड हो गया। ऐसे ही अगर तीन लेयर लेते, एक एक सर्कल दोनों तरफ और बढ़ जाता और एक एक सर्कल बढ़ जाता तो फाइव डी, चार लेयर लेते तो हो जाता सेवन डी। यहां स्मॉल डी क्या है, it is dia of each strand. तो यहां से ओवरऑल डायमीटर बनता है और ये ऑड मल्टीपल में चलता है डी के, ये ऑड मल्टीपल में चलता है डी के, ठीक है। अब पूछा है नेमिंग कैसे करें, नेमिंग कैसे करें, नेमिंग कैसे कर देते हैं। देखो A C S R X by Y. अब ये एक्स और वाई क्या होते हैं, इसमें से जो नंबर बड़ा होगा वो क्या होगा, एल्यूमिनियम स्ट्रैंड्स। जो भी नंबर बड़ा होगा ना वो एल्यूमिनियम स्ट्रैंड होगा, और जो भी नंबर छोटा होगा वो क्या होगा, स्टील के स्ट्रैंड। ऐसे मालूम चल जाता है, ऐसे मालूम चल जाता है कितने एल्यूमिनियम के और कितने स्टील के स्ट्रैंड्स चलेंगे। बात चमकी। अगर A C S R six by one लिख दिया माने छह एल्यूमिनियम एक steel, A C S R one by six लिख दिया तब भी छह एल्यूमिनियम और एक स्टील, ठीक है। तो आपकी नेमिंग पे डिपेंड करता है, जो छोटा नंबर है वो स्टील होगा और जो बड़ा नंबर है वो एल्यूमिनियम। क्योंकि मेरे भाई, क्योंकि मेरे भाई आप ऐसा नहीं करोगे कि जो स्ट्रेंथ देने वाले कंडक्टर हैं वो मेन कंडक्टर से ज्यादा लगा दिए जाएं, ऐसा नहीं करेंगे, ठीक है। अब देखो प्रॉब्लम एक रह गई, प्रॉब्लम बस एक रह गई, स्ट्रेंथ वाला भी सॉल्व हो गया। प्रॉब्लम क्या बची, कोरोना। कोरोना पे जाने से पहले फिर से कहानी रिवाइज कर लें। सबसे पहले आया सॉलिड कंडक्टर, समस्या थी स्किन इफेक्ट, आया स्ट्रैंडेड, स्किन इफेक्ट कम हो गया, लेकिन प्रॉब्लम दो खड़ी हो गई, सैग और कोरोना। सैग कम करने के लिए आया कंपोजिट स्ट्रैंडेड, जिसमें बीच में स्टील लगाया गया। अब एक प्रॉब्लम रह गई कोरोना। अब मैं क्या कहता हूं, मैं क्या कहता हूं, यहां लिखता हूं, टू रिड्यूस कोरोना, एक बहुत सिंपल सा तरीका है, to reduce corona increase number of strands, increase number of strands having small diameter.
ठीक है, छोटे छोटे डायमीटर के ज्यादा नंबर ऑफ स्ट्रैंड, ठीक है, छोटे छोटे डायमीटर के ज्यादा स्ट्रैंड्स लगा लो तो मेरे भाई ये सरफेस में थोड़ी सी फ्लक्चुएशन कम आ जाएगी। देखो दिख रहा है ना, थोड़ी फ्लक्चुएशन कम आ रही है। अब जो डायग्राम देखो मैंने हाथ से बनाया था, इसके अंदर आपको दिख रहा है ज्यादा चेंजेस आ रहे हैं ऐसे देखो। तो जितने मोटे स्ट्रैंड लोगे मेरे भाई उतना ज्यादा सरफेस में वेरिएशन आएगा, और जितने पतले पतले स्ट्रैंड लोगे, जितने पतले पतले स्ट्रैंड लोगे उतना सरफेस स्मूथ होता जाएगा। ठीक है, उतना सरफेस आपका स्मूथ होता जाएगा। ये बात क्लियर है, उतना सरफेस सिंपल हो जाएगा। तो एक तरीका तो ये हो गया। दूसरा तरीका होता है एक्सपैंडेड एसीएसआर। अब ये एक्सपैंडेड एसीएसआर क्या है, जहाँ एसीएसआर कंडक्टर का डायमीटर बढ़ा दिया जाता है। कैसे डायमीटर बढ़ा देते हैं, देखो ये अंदर वाले हैं आपके स्टील स्टैंड्स, ये क्या है, स्टील स्टैंड्स। बीच में आपने भर दिया filler material. Filler material use होता है पेपर और हेशियन, पेपर और हेशियन। तो ये इंसुलेटिंग मटेरियल भी है और ये क्या करेगा, बाहर वाले स्टैंड्स को थोड़ा और बाहर कर देगा, तो इससे ओवरऑल रेडियस बढ़ जाता है। तो ओवरऑल, ओवरऑल रेडियस इंक्रीजेस, जिससे कि इलेक्ट्रिक फील्ड जो कि है lambda by two pi epsilon R decreases, जिससे कि कोरोना रिड्यूसेस। तो मेरे भाई इस तरीके से कोरोना की समस्या का भी हल किया जाता है कि एसीएसआर की जगह यूज कर लो एक्सपैंडेड एसीएसआर, एक्सपैंडेड एसीएसआर। बिल्कुल स्टील से भी करंट फ्लो करता है, लेकिन कम करंट फ्लो करता है, ज्यादा करंट फ्लो करेगा एल्यूमिनियम से, ज्यादा करंट फ्लो करेगा मेजॉरिटी एल्यूमिनियम से। अब देखो मेरे भाई, फिर भी अगर कोरोना और कम करना है तो हम जाते हैं बंडल्ड कंडक्टर पे, ठीक है, तब हम जाते हैं बंडल्ड कंडक्टर पे। अब बंडल्ड कंडक्टर के अंदर क्या होता है, एक ही फेज में एक से ज्यादा कंडक्टर यूज किए जाते हैं, तब वो कहलाता है बंडल्ड कंडक्टर। लेकिन बंडल्ड कंडक्टर मैं बाद में पढ़ाऊंगा, पहले मैं इंडक्टेंस वाला टॉपिक कवर करूंगा ताकि मैं बंडल्ड के अंदर भी इंडक्टेंस डिराइव कर पाऊं और मैं आपको और ज्यादा कंसेप्चुअल क्लैरिटी दे पाऊं बंडल्ड कंडक्टर को लेके। इसलिए बंडल्ड कंडक्टर की बात अभी नहीं, बंडल्ड कंडक्टर की बात करेंगे बाद में, बट अभी के लिए आपको यह क्लियर होना चाहिए पूरे कंडक्टर्स की हायरार्की क्या है। सबसे पहले सॉलिड स्किन इफेक्ट का इशू, स्ट्रैंडेड सैग और कोरोना का इशू, कंपोजिट स्ट्रैंडेड कोरोना का इशू, एक्सपैंडेड एसीएसआर में कोरोना भी कम हो गया, लेकिन कोरोना को मिनिमाइज करने के लिए यूज होता है bundled conductor, bundled conductor. Is that clear?
तो ये है सारी कहानी Conductors की। अब आपको मेरे को लगता है Conductors याद रहेंगे, शेप याद रहेगी, प्रैक्टिकल फिगर्स याद रहेंगे। मैंने सारे फिगर्स आपको तरीके से शो किए हैं। तो कल क्या करूंगा ना, कल इंडक्टेंस वाला टॉपिक मैं स्टार्ट करूंगा, आज यहीं तक रखेंगे। लेकिन मेरे भाई अभी साढ़े आठ बजे मेरी Unacademy पे क्लास है जिसमें मैं कवर करने वाला हूं फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स ऑफ बीजेटी। तो इस यूआरएल पे चले जाना, इस यूआरएल पे जाओगे अपकमिंग स्पेशल क्लासेस में, इन अपकमिंग स्पेशल क्लासेस में आपको दिख जाएगा कि मेरी क्लास जो होने वाली है उसका लिंक। मैं साढ़े बारह बजे पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रहा हूं, अभी रेक्टिफायर लगवा रहा हूं, और शाम साढ़े आठ बजे बीजेटी पढ़ा रहा हूं, तो उसमें भी आ सकते हो। बाकी जो टॉपिक कवर कर चुका हूं वो सब्जेक्ट बाय सब्जेक्ट मिल जाएंगे। और देखो अगर Unacademy पे जुड़ते हो तो मिलता है daily practice paper, previous year question, practice question, test series, daily practice, इसके अलावा weekly quiz, crash course, rank improvement batch, doubt solving batch, सारी चीजें मिलती हैं। बारह महीने का Subscription सिर्फ ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड में अगर कोड लगाते हो Ankit ESE, Ankit ESE code से मिलता है इमीडिएट टेन परसेंट discount और मेरी गाइडेंस। और मेरे भाई इसका प्राइस इस महीने बढ़ने वाला है, तो बाद में पछताने से अच्छा है Ankit ESE लगाओ, discount पाओ, Unacademy पे आओ, बाद में ना पछताओ। और अगर आइकॉनिक पे जाओगे तो मिलेगा पर्सनल कोच। पर्सनल कोच का काम यह है आपकी तैयारी को डायरेक्शन देना है, आपको बस मेहनत करते जाना है, रास्ता आपको दिखाएगा आपका पर्सनल कोच, कितना पढ़ना है, कब पढ़ना है, कहां से पढ़ना है, क्या छोड़ना है, कब सोना है, कब जगना है, क्या डेली रूटीन होगा, टाइम कैसे मैनेज होगा, क्या क्या डाउट्स है, सब क्लियर करेगा आपका personal coach. Study material, notes और क्वेश्चन बैंक अलग से मिलेंगे, मेंस का क्यू एंड ए प्रैक्टिस अलग से मिलेगा, इसके अलावा इंटरव्यू प्रिपरेशन भी इसमें जल्दी ऐड होने वाला है। तो Ankit ESE लगाना और Unacademy पे आ जाना प्राइसेस बढ़ने से पहले, ठीक है। और आप पेमेंट कर सकते हो credit, debit card, EMI, net banking, या फिर आप पेमेंट कर सकते हो एचडीएफसी के डेबिट कार्ड ईएमआई पे और बजाज फिनसर्व के डेबिट कार्ड ईएमआई पे। तो अगर एक बार में पेमेंट नहीं कर सकते मेरे भाई तो डेबिट कार्ड पे ईएमआई अवेल कर लो, पेरेंट्स पे भी प्रेशर नहीं पड़ेगा, तैयारी भी बढ़िया हो जाएगी और रैंक भी निकाल दोगे। बस कोड मत भूलना Ankit ESE। और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जहां पे मैं अभी notes अपलोड कर दूंगा आपके लिए लेक्चर नंबर थ्री और लेक्चर नंबर फोर के। और ये Unacademy प्रोफाइल है मेरी, आज ही Unacademy ऐप डाउनलोड करो, इस प्रोफाइल को फॉलो करो ताकि जब जब मैं लाइव आऊंगा आपके पास नोटिफिकेशन आपके फोन में आ जाएगा। अब देखो इलेक्ट्रिकल जंक्शन ये जो चैनल है यहाँ पे मैं बहुत सारे शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस डालने वाला हूं, बहुत प्यारे कंसेप्ट्स के, जल्दी जल्दी देखते चले जाना। पाठशाला पे एनिमेशन के वीडियोस डालूंगा, फाउंडेशन पे कराया जा रहा है आपका फिजिक्स और मैथ्स कवर जो बेसिक है इंजीनियरिंग से पहले का, एसएससी जेई पे जेई और एई एग्जाम के कंसेप्ट करा रहे हैं, gate क्वेश्चन पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के वीडियो सोल्यूशन, तेलुगु वाले चैनल पे तेलुगु में gate की तैयारी कराई जा रही है, तो तेलुगु स्पीकिंग स्टूडेंट जरूर ज्वाइन करें। तो थैंक यू एवरीबॉडी। अब हम लोग मिलेंगे कल शाम सात बजे, और अगर बीजेटी पढ़ना है तो आ जाना आज रात साढ़े आठ बजे, ठीक है, वरना कल शाम सात बजे मिलेंगे और power systems में इंडक्टेंस के टॉपिक को उठाएंगे और बहुत एंजॉय करने वाले हैं, उसके अंदर बहुत कंसेप्चुअल क्लैरिटी देने वाला हूं। Thank you everybody.